तो दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही शानदार की मीट बनाने जा रहा हूँ और उसमें एक डेढ़ किलो मीट है। उसके लिए क्या क्या सामग्री हमने इकट्ठा किया है, कैसे कैसे बनेगा, एक बहुत ही शानदार लजीज mutton आपको बहुत आसान तरीके से बनाना सिखा रहा हूँ। ये ये डेढ़ किलो काले बकरे का गोश्त है। काले बकरे का गोश्त खाने में बहुत ही शानदार होता है। आप देख रहे होंगे, इसको हमने धुल के साफ करके हल्दी और नमक हल्का सा लगा के रख दिया हुआ है।
Okay.
इसके आप पीसेस देख लीजिए, इसकी आप कटिंग देख लीजिए, ये सब आप दिख रहे हैं ना, ये सब चीज़ें देख लीजिए। ये सीने का पीस है, ये चॉप है, ये पहलू है। इस प्रकार से आप इसके पीस देख लीजिए। ये मसाला मैंने पीसा है, इसके अंदर डेढ़ किलो मीट के लिए आठ से दस मिर्चा, लौंग, इलायची, ये सब अंदाज की मात्रा में चार चार छः छः दो दो आठ आठ पीस करके डाली गई है।
हम्म।
ये लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट है और ये प्याज को तल के हल्का सा उसका पेस्ट बनाया गया है।
ओके। हम्म हम्म।
ये इसमें केवल प्याज है, प्याज है इसमें केवल।
तो इसमें इसमें सिर्फ प्याज है? ये सिर्फ, अच्छा,
और ये जो है ये आपका तेज पत्ता है, तड़का है, ये लौंग जायत्री एक खड़ा है, ये सब। और ये लास्ट में इसमें सारा तड़का है और ये लास्ट में ये पड़ेगा, तेल में भूना जाएगा।
ये सारा तड़का है? तो मतलब अदरक को आपने लहसुन और मिर्च के साथ पीसा नहीं?
पीसा नहीं जाता अदरक को, इसको हल्का सा बॉयल करके और फिर इसमें डाल दिया जाएगा तो इसका कसावट मर जाएगी।
पर लोग अदरक और लहसुन का पेस्ट डालते हैं।
हाँ, वो पेट के लिए हार्मफुल होता है, इसलिए इसको इस तरीके से डाला जा रहा है कि इसको हल्का सा बॉयल कर दिया जाएगा।
ओके।
इसमें हार्मफुल जो चीजें हैं वो खत्म हो जाएंगी और इसको खड़ा डाल दिया जाएगा।
ओके,
जिसको खाना है वो खाएगा, नहीं खाना है नहीं खाएगा।
नहीं खाएगा। ओके, सो सो इसमें पीसने के बदले आपने उसे अलग से डाल दिया ताकि वो कड़वा भी ना लगे, जो एक अदरक का कड़वा टेस्ट आता है।
ठीक है भाई, अलग से मैंने डाल दिया है। ये है अदरक, कड़वा भी न लगे जी जी।
ओके।
और ये हमने प्याज लिया है, ये पिसा हुआ मसाला, ये और मसालों का अंदाज मैं बाद में आपको अलग से दे दूँगा।
ओके, ठीक है। ओके।
तेल को बहुत अधिक गर्म नहीं करना चाहिए,
ओके।
तेल को बहुत अधिक गर्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब तेल एक बार जल जाता है उसका एक बर्निंग पॉइंट होता है।
ओके।
बर्निंग पॉइंट से ऊपर तेल अगर जल गया, फिर ठंडा होने के बाद वह तेल पॉइजनस हो जाता है। मैंने बहुत लोगों को देखा, वो लोग तेल को जला के बनाते हैं, जो कि गलत है।
ओके। तो तेल को मतलब जो बार बार यूज करते हैं, है ना?
हाँ, जो तेल को जलाते हैं, तेल का धुआं निकाल देते हैं, वो गलत है। अब इसमें प्याज पड़ गई। प्याज को हल्के हाथों से आराम से भूनेंगे।
वाह।
थोड़े से पानी में अदरक को डाल करके और इसको जो है बॉयल कर दिया जाएगा हल्का सा, जिससे ये इसका कसाव निकल जाए।
ओके।
ओके, इसका देखो
हम्म।
इतनी इम्पोर्टेंट नली होती है, इसका टेस्ट पूरे बकरे का सबसे अच्छा टेस्ट होता है।
हम्म। अच्छा, और इसको क्या बोलते हैं बाबा?
इसको बैठकी की नली बोलते हैं, बैठक की नली।
अच्छा, ओके।
mutton पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। अभी इसमें सिर्फ और सिर्फ हल्दी के अलावा कुछ भी नहीं पड़ा है।
ओके।
अभी इसमें ये पानी है mutton का, देखो ये पानी है, ये पानी है mutton का।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
अभी ये पानी इससे इसकी स्मेल चली जाएगी, थोड़ा पानी जब जल जाएगा तब इसमें जो है वो पड़ेगा पड़ेगा।
तो इससे इसका वो स्मेल जो है वो चला जाएगा। बाकी की चीजें पड़ेंगी। ओके। ओके।
सबसे पहले mutton को फर्स्ट क्लास भूनिए।
ओके।
इसमें थोड़ा सा रोगन के लिए कश्मीरी लाल मिर्च डालने जा रहा हूँ।
हम्म। ओके।
ये ऑप्शनल है, इसका कोई मतलब नहीं, केवल थोड़ी सी खूबसूरती आ जाती है और कलर आ जाता है, बाकी इसका कोई मतलब नहीं होता।
कलर के लिए। ओके। तो आप इसे अभी डाल रहे हैं, मसालों के साथ आपने इसे नहीं डाला?
जी अभी डालने के साथ नहीं, अभी डालने से ये भुना जाएगा।
ओके।
मसाले के साथ डालने से मसाले के गीलेपन में रह जाता है।
ओके, ठीक है।
जिन चीज़ों को भूनना है उनको पहले डाल के भूनो तेल में।
ओके।
अभी तक इस mutton में नमक नहीं पड़ा है।
नमक डाल अभी डालने से क्या होगा?
नमक डालने से mutton पानी छोड़ने लगता है, जिससे mutton थोड़ा सा चिमड़ा और सूखा हो जाता है।
ओके, तो आप नमक कब डालेंगे इसमें?
नमक मसाला भुनने के बाद डालेंगे।
बाद, ओके। mutton ने काफ़ी पानी छोड़ दिया है ना?
mutton ने काफ़ी पानी छोड़ दिया है। अब इसमें देखिए अब इस मीट का पानी लगभग लगभग सत्तर से पचहत्तर परसेंट सूख गया है।
काफ़ी हद तक सूख गया है। हाँ,
अब हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट, अदरक नहीं सॉरी अदरक नहीं, अब हम इसमें लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट डालेंगे और ये अदरक जो हमने बना के रखी हुई थी अलग से, इसको अलग से डाल देंगे।
पेस्ट डालेंगे, मतलब आपने इसे काफ़ी देर तक भुना है। लहसुन और का पेस्ट ये अलग से डालेंगे आप।
अब मैं इसमें हरी मिर्ची और लहसुन का पेस्ट डालने जा रहा हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट बना गया है, हरी मिर्ची और लहसुन का पेस्ट बना जा चुका है।
अदरक लहसुन का। हम्म।
और अब जो इसमें पड़ेगा गरम मसाला, गरम मसाला और नमक। ये है मेरा गरम मसाला और अब ये पड़ेगा और इसके बाद इसमें गरम मसाला मेरा कच्चा होता है, बात समझ में।
अब आपने मसाला भी डाल दिया है, तो लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट आपने कम से कम पाँच आठ दस हाथ भून लिया है ना, कुछ दो बीस सेकंड के लिए, तीस सेकंड के लिए।
हाँ, अभी गरम मसाला भी दस दस पाँच मिनट भूनने के बाद तब इसमें वो प्याज का पेस्ट पड़ेगा और नमक पड़ेगा।
हम्म।
और इसकी खुशबू अभी से ही ब्लेंडर मिस्टेक कर रही है।
<laughs>
देखिए महक देखिए, हाँ उड़ती हुई महक दिख रही है।
दिख रही है उड़ती हुई।
और ये अपने आप का बेमिसाल मीट तैयार हो रहा है। दो तीन मिनट मसाला चार मिनट और भूनने के बाद तब इसमें वो प्याज का पेस्ट पड़ेगा, जिसको हमने पहले से ही तल के अब बनाया
भूनने के बाद। ओके ओके। आपने ये प्याज पेस्ट, ये हल्का सा आपने प्याज को सौटे कर लिया था, है ना, रोस्ट करके उसके बाद इसका पेस्ट बनाया है।
भुना हुआ है, रोस्ट किया है। हाँ,
रंग तो काफ़ी अच्छा लग रहा है पापा,
अब इसका रंग आप बढ़िया देख लीजिए। और खुशबू चूँकि भेजी नहीं जा सकती, लेकिन हम दोनों ले रहे हैं खुशबू।
आप और मैं तो ले सकते हैं।
तो इसका देखना। अब इसमें पड़ेगा प्याज का पेस्ट।
अच्छा दिख रहा है काफ़ी।
अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके ये पेस्ट जाएगा, एक साथ ये पेस्ट नहीं जाएगा।
ओके। हम्म।
मैंने इसमें थोड़ा सा प्याज का पेस्ट डाला है, बाकी बचा के रखा है।
ओके ओके।
अब ये धीरे धीरे जो है मसाला भी भुनेगा और प्याज का पेस्ट भी बनेगा।
प्याज भी, क्योंकि प्याज ऑलरेडी थोड़ी सी सौटे कर दी गई है इसलिए। ओके।
अब आप इस mutton की पकावट और इसकी ग्रेवी का मजा लीजिए। देखिए क्या है, अभी तक इसमें नमक नहीं पड़ा है, खुशबू बहुत शानदार आ रही है।
इसकी खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। मगर
अब इसमें नमक पड़ेगा और जो थोड़ा सा बचा हुआ पोर्शन है प्याज का, ये पड़ेगा। इधर दीजिए, वहाँ पे डालिए।
आप ऐसे कॉर्नर्स पे क्यों डाल रहे हैं पापा प्याज?
ऐसा है ये प्याज यहाँ से नीचे चली जाएगी, ऊपर रहेगी तो इसको पकने में दिक्कत।
Okay okay.
अब ये नीचे नीचे अपना पकेगी और
अच्छा, ये पानी आपने लेफ्ट साइड में गर्म कर लिया है हल्का, आप इसमें ठंडा पानी नहीं डाल रहे हैं मतलब?
ये पानी हमने गर्म करके रखा हुआ है। गर्म पानी, ठंडा पानी कभी भी मीट में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि उससे जो है मीट में सिकुड़न आ जाती है।
ओके, मतलब दोनों का टेम्परेचर सेम रहना चाहिए।
दोनों का टेम्परेचर सेम रहना चाहिए, उससे क्या है कि टेस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता।
ओके, और अभी भी हमें इसे भूनना है, मसाला अच्छे से पकने तक।
ये भुनता रहेगा, हाँ ये भुनता रहेगा, पकता रहेगा, ये भुनता रहेगा।
ओके
ये mutton खुला ही पकेगा, कुकर का ढक्कन बंद नहीं किया जाएगा।
ओके Okay okay,
अब इसको पानी डाल डाल के गर्म पानी धीरे धीरे चलाया जाएगा और आधे घंटे में पक के उतर जाएगा। ये मसाला भुनते भुनते पक गया है। अब इसमें अपनी आवश्यकता अनुसार ग्रेवी बनाई जा रही है।
जितना जिसको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से।
जितना जिसको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डालें।
ये तो काफ़ी वैसे अच्छा दिख रहा है।
अब देखिए इसका जो तेल ऊपर कट के आना शुरू हो गया है। ये देखिए, ये देखिए तेल ऊपर आना शुरू हो गया।
हम्म हम्म।
मीट की हड्डी फोड़ रहा है, ये मीट देखिए हड्डी फोड़ रहा है। अब इसका आप रंग देखिए, कलर देखिए, और इसके ऊपर ढक्कन लगा के बिना सीटी के इसको पकाया जाएगा।
कितनी देर तक?
देखिए अब ये उबल रहा है, फाइनल स्टेज पर पहुंच चुका है, तेल सारे ऊपर आ गए हैं, मीट पकने की यही निशानी है। ठीक है, अब हम लोग जब डिश आउट करेंगे तब।
<laughs>
Thank you भाई, thank you for watching.